Class -10th के एक्सरसाइज -2.2 का क्वेश्चन नंबर 2 है हमारे सामने, और क्वेश्चन नंबर 2 के जो है 6 पार्ट्स हैं। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट और सेकंड पार्ट, और जो बचे हुए पार्ट्स हैं वो नेक्स्ट वीडियो में। तो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, find the quadratic polynomial each with the given number as the sum and product of zeros respectively. मतलब हमें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल फाइंड करना है सभी प्रॉब्लम्स में, और हमें क्या गिवन है, सम और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, यानी कि पहले हमें जो दे रखा है ये है सम ऑफ जीरोस और कोमे के बाद है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। ठीक है, तो रिलेशन क्या होती है उससे हम फाइंड करेंगे। मतलब दो तरीके हैं इस मेथड, इस पॉलिनोमियल को फाइंड करने के दो मेथड हैं, तो दोनों मेथड्स पर हम डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट से शुरू करते हैं, जहाँ पर सम ऑफ जीरोस है वन बाई फोर और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस है माइनस वन। और क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की जनरल फॉर्मेशन किस तरह से होती है, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी। ठीक है, जहाँ पर ए बी सी कोफिशिएंट है और एक्स वेरिएबल है, तो हमें यहाँ पर ए बी और सी को ही फाइंड करना है और इसमें पुट कर देना है। ठीक है, तो sum of zero, sum of zeros क्या दे रखा है हमें, वन बाई फोर। और सम ऑफ जीरोस होता क्या है, सम ऑफ जीरोस होता है कोफिशिएंट ऑफ एक्स माइनस में कोफिशिएंट ऑफ एक्स। तो एक्स का कोफिशिएंट क्या है यहाँ पर, माइनस बी लिखेंगे। ठीक है, माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स, तो यहाँ पर बी है तो इसे माइनस बी लिखेंगे। अपॉन में coefficient of x square, coefficient of x square क्या होगा, ए। तो इस, इससे हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं, ये जो हमारी इक्वेशन आई इससे हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि बी माइनस में बी किसके इक्वल होगा, 1 के। ठीक है, जो वैल्यू माइनस बी के सामने 1 है तो माइनस बी 1 के इक्वल होगा और ए 4 के इक्वल होगा। ठीक है, ए इक्वल्स टू 4। लेकिन हमें बी की वैल्यू चाहिए ना कि माइनस बी की, तो माइनस का साइन दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे तो बी इक्वल्स टू हो जाएगा माइनस वन। ठीक है, ए आ गया हमारा 4, बी आ गया माइनस वन। अब निकालना हमें ए बी की आ गई, सी रह गया, सी का निकालेंगे हम प्रोडक्ट ऑफ जीरो से। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या होता है, कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म यानी कि सी, सी अपॉन में coefficient of x square, x square का कोफिशिएंट है यहाँ पर ए, तो सी अपॉन में ए, हमें प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या दे रखा है, माइनस वन, तो माइनस वन अपॉन में कोई भी नंबर होता है उसके डिनोमिनेटर में 1 हम अपने आप से लिख सकते हैं। अब आप ध्यान से देखना है आपको कि ए यहाँ तो हमारा 4 आ रहा है, यहाँ पर 1 आ रहा है, तो हम इसको क्या करेंगे, 4 में ही चेंज करेंगे। तो किस तरह से चेंज करना पड़ेगा, हमें मल्टीप्लाई कर देंगे 4 से, और जितना हम नीचे मल्टीप्लाई करेंगे उतना ही हमें ऊपर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगर नहीं करेंगे तो ये फ्रैक्शन है जो माइनस वन अपॉन में वन, इसकी वैल्यू चेंज हो जाएगी। ठीक है, तो वैल्यू सेम रखने के लिए ऊपर और नीचे दोनों जगह 4 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और सोल्व करेंगे। माइनस वन को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर अपॉन में फोर, तो ए की वैल्यू तो आ गई 4, 4 ही है, हम लिख चुके हैं। सी की वैल्यू क्या आई, माइनस फोर, तो सी इक्वल्स टू माइनस फोर। इन सभी वैल्यूज को ए बी और सी इन सभी वैल्यूज को हम पुट कर देंगे इस जनरल फॉर्मेशन वाले पॉलिनोमियल में। तो ए क्या है, ए है फोर, तो हम इसे लिखेंगे फोर एक्स स्क्वायर और बी, बी क्या है माइनस वन, तो यहाँ पर plus minus minus one x plus में सी, सी क्या है माइनस फोर, तो प्लस माइनस माइनस फोर। अब इसको दूसरी तरह, दूसरी तरह दोबारा लिख देते हैं अच्छी तरह से, ये हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर और माइनस में वन एक्स, वन को एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये एक्स ही हो जाएगा, ठीक है, तो माइनस एक्स माइनस में फोर, ये हो जाएगा हमारा फाइनल क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। अब देखते हैं सेकंड मेथड। सेकंड मेथड जो है वो फॉर्मूला मेथड है। तो फॉर्मूला क्या है इसको लिखने का, फॉर्मूला है a sorry x square plus में सॉरी माइनस आएगा यहाँ पर, x square minus sum of zeros, sum of zeros bracket x plus में प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। ये फॉर्मूला है, इसमें हमें सिर्फ वैल्यू पुट करनी है, डायरेक्ट हमारा क्वेश्चन हो जाएगा, थोड़ी सी कैलकुलेशन भी करनी होगी। तो सबसे पहले x square as it is minus में सम ऑफ जीरोस, जीरोस का सम क्या है one by four, one by four और मल्टीप्लाई में x, sum of zeros x, तो ये आ गया एक्स और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, जीरोस का प्रोडक्ट क्या है माइनस वन, तो यहाँ पर लगाएंगे हम माइनस वन। अब यहाँ से हमें करना क्या है, थोड़ी सी कैलकुलेशन जो है एलसीएम लेंगे, सभी के डिनोमिनेटर में वन लगा लेंगे जिसमें नहीं है, और एलसीएम लेंगे यहाँ पर वन फोर और वन का, तो इनका एलसीएम आएगा फोर, और फोर को हम इसमें भी मल्टीप्लाई कर देंगे और इसमें भी मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा four x square, four x square minus में वन एक्स माइनस में फोर, और इसके इक्वल में कर देंगे हम जीरो, क्योंकि हमें नीचे जो, जो डिनोमिनेटर में फोर है इसे एलिमिनेट करना पड़ेगा, तो इसे दूसरी तरफ भेजेंगे तो ये दूसरी तरफ जाके यहाँ पर आएगा मल्टीप्लाई में, ठीक है, यहाँ से हमने नीचे से शिफ्ट कर दिया इसे, तो यहाँ से मैं रब कर देता हूँ, और ये हो जाएगा जीरो मल्टीप्लाई में फोर जीरो, तो हमारी, हमारा जो पॉलिनोमियल है वो आएगा four x square minus one x, one x को मैं एक्स ही लिख सकता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एक्स, जस्ट ए मिनट रब कर देता हूँ मैं, यहाँ पर वन मल्टीप्लाई में एक्स को मैं लिख दूंगा एक्स माइनस में फोर, तो दोनों कंडीशन में हमारा आंसर सेम आएगा, ठीक है। यहाँ पर भी आप देख सकते हो फोर एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स माइनस फोर, और यहाँ पर भी फोर एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स माइनस फोर, तो सेम है। आपको जोन सा भी मेथड अच्छा लगता है वो फॉलो कर सकते हैं, ठीक है।
अब देखते हैं सेकंड को, जिसमें हमें सम ऑफ जीरोस दिया गया है रूट टू और product of zeros one by three, ठीक है। तो सेकंड की भी जनरल फॉर्मेशन यही होगी, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस सी। कोई भी क्वाड्रेटिक, सभी क्वाड्रेटिक polynomials है तो सभी की जनरल फॉर्मेशन इसी तरह से होगी। और सम ऑफ जीरोस क्या होगा, सम ऑफ जीरोस होगा माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स, तो एक्स का कोफिशिएंट क्या है बी, तो माइनस में बी अपॉन में coefficient of x square, coefficient x square का कोफिशिएंट होगा ए, ठीक है। इसी तरह से प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या होगा, कांस्टेंट टर्म यानी कि सी अपॉन में कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर यानी कि सी अपॉन में ए। तो और ये हमें दिए क्या गए हैं, सम ऑफ जीरोस हमें क्या दे रखा है रूट टू, तो सम ऑफ जीरोस है रूट टू और इसके डिनोमिनेटर में हम वन लगा सकते हैं, ठीक है, किसी के भी डिनोमिनेटर में वन ऑटोमेटिकली होता है। और इसी तरह से सी बाई ए भी लिख लेंगे हम यहाँ पर, सी बाई ए यानी कि प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस है वन बाई थ्री, तो वन बाई थ्री आ गया। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखना है कि यहाँ पर ए क्या आ रहा है, वन आ रहा है, यहाँ पर ए आ रहा है थ्री, तो हम क्या करना है, ए की वैल्यू हम रखेंगे थ्री, तो इसको भी थ्री बनाना पड़ेगा हमें ए वन को, तो इसमें क्या मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थ्री से, ठीक है। तो ऊपर भी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे ताकि वैल्यू चेंज ना हो। तो b की वैल्यू माइनस बी है तो माइनस का साइन भी उस तरफ भेज दो, और b की वैल्यू क्या आएगी, b इक्वल्स टू माइनस में थ्री रूट टू, ठीक है। उसके बाद c सॉरी a लिख लेते हैं, a आएगा हमारा वन मल्टीप्लाई में three, a equals to three और c आ जाएगा c इक्वल्स टू वन, ठीक है। अब इन वैल्यूज को पुट करेंगे पॉलिनोमियल में, तो ये ए बी सी की वैल्यू को, तो ए की वैल्यू है थ्री, तो ए की जगह पर रखूंगा मैं यहाँ पर थ्री, तो ये होगा थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में, सॉरी प्लस नहीं लेंगे, यहाँ पर माइनस है तो ये माइनस ये plus, plus minus minus B की जगह पर रखूंगा मैं थ्री रूट टू एक्स। उसके बाद सी वन है तो कांस्टेंट की जगह रख देंगे हम वन, ये हो जाएगा हमारा पॉलिनोमियल, ठीक है। अब इसको सेकंड मेथड से भी देख लेते हैं किस तरह से करना है, जिसका फॉर्मूला होता है एक्स स्क्वायर माइनस में सम ऑफ जीरोज मल्टीप्लाई में एक्स प्लस में product of zeros. Simple formula है, इससे बिल्कुल आसान हो जाएगा हमें पॉलिनोमियल फाइंड करना, ठीक है। तो x square as it is minus में sum of zeros, sum of zeros कितना है रूट टू दे रखा है सम ऑफ जीरोज, तो रूट टू मल्टीप्लाई में एक्स, ये एक्स जो है इसके साथ मल्टीप्लाई में आएगा, तो ये आ गया एक्स प्लस में product of zeros, product of zeros है वन बाई थ्री, तो प्लस में वन बाई थ्री। अब सिंपल यहाँ पर हमें क्या करना है, एलसीएम लेना है, ठीक है। इनके डिनोमिनेटर में वन है और इधर है थ्री, तो इनका एलसीएम वन वन और थ्री का एलसीएम क्या आएगा, थ्री ही आएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन में अब जो ये थ्री है, ठीक है, ये इसमें भी मल्टीप्लाई होगा और इसमें भी एलसीएम लेंगे तो, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में three root two x plus में वन। अब इसके इक्वल में ज़ीरो रख के हम जो एलसीएम आया है थ्री से एलिमिनेट कर देंगे, तो ये ज़ीरो रखा, थ्री उस तरफ जाएगा, ज़ीरो में मल्टीप्लाई होगा और थ्री मतलब एलिमिनेट हो गया, तो पॉलिनोमियल क्या बचेगा हमारा, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में three root two x plus में वन। ठीक है, तो ये हो जाएगा पॉलिनोमियल। आप यहाँ देख सकते हैं हमारा आंसर सेम आएगा। तो जो सा भी मेथड आपको अच्छा लगता है उसी मेथड से आप सॉल्व करें। ठीक है।